आप सब जानते हो आपकी JRFAdda website और एप्लीकेशन हमेशा आपके साथ है। फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट हो, पीडीएफ्स हो क्लासेस की, पेड कोर्सेज हो, या आप सभी लोगों के लिए मॉक टेस्ट हो, टेस्ट सीरीज हो, सब कुछ आपको अवेलेबल होता है। W W W dot J R F Adda dot com पर आपको जाना है और कुछ नहीं है। आपके पास में अभी दिसंबर एग्जामिनेशन को प्रिपेयर करने का भी अच्छा खासा टाइम है, तो आप सभी लोग जो है वो इस तरीके से कोर्सेज पर जाकर आपका जो भी सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट का कोर्स ले सकते हो और साथ ही साथ पेपर वन प्लस पेपर टू का भी पैकेज ले सकते हो, जिसमें आपको सारी की सारी तैयारी मिल जाती है। पूरा का पूरा पैकेज आप लोगों के सामने है। आप लोगों के आईपी एड्रेस की मैं बात करूंगी, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस है ना जी, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस इसको हम लोग बोलते हैं। और ये जो आप लोगों का इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस है, नाम में ही समझ में आ रहा है, प्रोटोकॉल से बना हुआ है, एक प्रोटोकॉल है। ये प्रोटोकॉल कौन सा प्रोटोकॉल है? देखिए मैम, हमारे पास में जो है वो दुनिया ऐसी है कि हमारे पास में एक बहुत बड़ा सा नेटवर्क है, है ना। ये जो नेटवर्क मैं हमेशा आपको क्लाउड से बना के दिखाती हूँ, ये बहुत बड़ा सा नेटवर्क है और इस बड़े से नेटवर्क के अंदर ये आप लोगों का जो है वो एक टर्मिनल है, मतलब आपका एक कंप्यूटिंग डिवाइस है, कंप्यूटिंग रिसोर्स है। ये जो टर्मिनल है, इस टर्मिनल को एक आईपी एड्रेस प्रोवाइडेड होता है। ये एक आईपी एड्रेस है जो इसको दिया हुआ होगा। ये आईपी एड्रेस क्यों दिया होगा कि इस बड़े से नेटवर्क के अंदर आपको अगर पहचानना हो कि ये कहाँ है, बड़े सी दुनिया के अंदर आप कहाँ रहते हो, तो आप बताओगे कि इंडिया में रहते हैं। इंडिया में कहाँ रहते हो, तो आप बताओगे कि भाई जयपुर में रहते हैं। तो अगर आपको इस बड़े से नेटवर्क के अंदर पहचानना है तो उसके लिए जो एड्रेस होता है वो होता है आप लोगों का logical address, that is your IP address. ये जो आप लोगों का आईपी एड्रेस होता है ये एक प्रोटोकॉल के साथ में बना है। नाम में लिखा है ना इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो ये प्रोटोकॉल के साथ में बना है। प्रोटोकॉल के साथ में बना है तो मजेदार बात यह है कि ये जो आईपी एड्रेस होता है, ये आईपी एड्रेसेस का जो फॉर्मेट होता है ना, वो सभी के सभी टर्मिनल्स के लिए, सभी के सभी नोड्स जो नेटवर्क पे है सबके लिए फिक्स होता है, है ना। सबके लिए जो फॉर्मेट है वो सेम होता है, ये बोल रही हूं मैं। अब आप बोलोगे कि मैम ये आईपी एड्रेस जो है वो कौन देता है? यार सवाल बनता है ना ये पूछना कि मैम कौन देता है, कि कौन देता है आईपी एड्रेस, कौन बता सकता है मुझे कौन देता है आईपी एड्रेस? देखो मैम, इस बड़े से नेटवर्क के अंदर आपको इंटरनेट सेवा प्रोवाइड करने वाला जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है वो आपको क्या देता है, आपके डिवाइस का आईपी एड्रेस देता है। आईपी के कितने वर्जन्स होते हैं, तो वर्जन फोर होता है मैम, और एक आप लोगों का होता है आईपी का वर्जन सिक्स। वर्जन फोर जो है वो आप लोगों के कितने बिट्स का होता है, ये इंपॉर्टेंट है, तो आप याद रखेंगे आप लोगों के बत्तीस बिट का होता है, बिट है ना। अगर बत्तीस बिट की बात करूं तो ये कितना हो गया, एट बाइट हो गया। क्यों? क्योंकि मैम एक बाइट के अंदर आठ बिट होते हैं, फिर आते हैं आप सभी लोगों के लिए आईपी वर्जन सिक्स आया। आईपी वर्जन सिक्स जो है वो 128 बिट्स का होता है। अगर मैं आपसे बोलूं कि ये कितने बाइट का हुआ तो जल्दी से कमेंट करके मुझे बताएँगे। आईपी वर्जन फोर जो है वो आप लोगों का एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं dotted decimal representation, dotted decimal representation. और जो आप लोगों का वर्जन सिक्स होता है ये आप लोगों का होता है हेक्सा डेसिमल कॉलन रिप्रेजेंटेशन। 128 बिट्स का मतलब क्या हो गया? इतना क्या टाइम लगा रहे हो? मल्टीप्लाई बाय एट होगा क्या प्रतिभा? मल्टीप्लाई बाय एट होगा या डिवाइडेड बाय एट होगा? वही बत्तीस बाइट का हो गया। तो कौन सी गणित लगा रहे हो ये, कौन सी? अरे भाई 128 को डिवाइड करो आठ से, कितना जाएगा? अरे पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हो। मैम सोलह बाइट, 128 को डिवाइड करो, 128 को डिवाइड करिए एट से, ठीक है। तो आप लोगों के लिए हेक्साडेसिमल कॉलन रिप्रेजेंटेशन इसका होता है और इसका होता है आप लोगों का डॉटेड डेसिमल रिप्रेजेंटेशन। इस तरीके से आप लोगों के चार जो ऑक्टल्स है वो बने हुए होते हैं, है ना, चार ऑक्टल्स ऐसे बने हुए होते हैं और ये जो है वो आप लोगों का इस तरीके से ऑक्टल्स में होता है। <clears throat> जो आप लोगों का आईपी एड्रेस वर्जन फोर था ये आप लोगों का क्लास फुल था, यानी कि आपके पास में यहाँ पर पाँच क्लासेस बनी हुई थी, class A, class B, class C, class D, class E, इस तरीके से पाँचों बनी हुई थी, है ना। और ये सभी लोग जो हैं इनका अलग-अलग काम होता था, जैसे यूनिवर्सिटी या ऑर्गेनाइजेशन के लिए होगा तो अलग होता है, छोटी कॉलेज के लिए देना है तो अलग होगा, घरों के लिए यूज होता है तो अलग होगा। तो सबसे ज्यादा जो है वो आप लोगों का क्लास सी हमारे लिए फेमस है, क्योंकि यूजुअली आप लोगों के जो पीसीज होते हैं उनके अंदर क्लास सी का आईपी एड्रेस हमको दिया जाता था। अब ये खत्म हो गए, क्योंकि अगर टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस मैं पूछूं कितने बना सकते हो आप बत्तीस बिट से, तो मैम आप बना सकते हो दो की पावर बत्तीस। इतने एड्रेसेस आप लोगों के खत्म हो चुके हैं, क्योंकि जैसे जैसे इंटरनेट सेवाएं बढ़ेगी, जैसे जैसे लोगों ने डिवाइसेस खरीदे, जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी, जाहिर सी बात है अब आपके हर चीज में, दुनिया की हर एक चीज जो आपके आसपास है, जो भी मटेरियलिस्टिक चीज है, सबके अंदर वाईफाई है, सबके अंदर इंटरनेट है। जिन जिन के अंदर इंटरनेट उन उनका आईपी एड्रेस, और जितने ज्यादा लोग लोकेशंस बदलेंगे उतने ज्यादा आईपी एड्रेसेस क्रिएट होंगे। तो आपके टू की पावर थर्टी टू आईपी एड्रेसेस खत्म हो गए थे, क्योंकि ये बहुत ज्यादा पहले से इसमें से रिजर्व भी थे। जैसे आप लोगों को अगर मैं बात करूँ तो क्लास डी और क्लास ई हमेशा से ही रिजर्व थे, इनके एक भी एड्रेस को यूज नहीं किया जा सकता। क्लास डी जो है वो आप लोगों के मिलिट्री पर्पज के लिए यूज करते हैं, है ना, प्राइवेट कॉन्वर्जेशंस के लिए, और क्लास ई जो है वो आप लोगों के फर्दर रिसर्च पर्पस के लिए जो है वो आप लोगों के सेव किए हुए हैं, पहले से ही रिजर्व किए हुए हैं, है ना। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो है वो आप लोगों के कुछ नेटवर्क के बिट्स होते हैं, कुछ आप लोगों के होस्ट के आईडीज होते हैं। जैसे कि अगर बात किया जाए क्लास ए के अंदर तो आठ और आप लोगों के लिए चौबीस इस तरीके से डिवाइडेड था, यहाँ पर सोलह और सोलह, ये बिट्स का डिवीजन कर रही हूँ बत्तीस में से, ठीक है। क्लास सी के अंदर आप लोगों का देखो चौबीस और आठ का डिवीजन था। क्लास डी और क्लास ई के लिए हमको फर्दर डिविजन्स की जरूरत थी नहीं, या जो डिविजन्स थे वो आगे की हमको मतलब नहीं है उनसे, क्योंकि पहले से ही रिजर्व है, वही चौबीस आठ चौबीस आठ ही है पर डिवाइडेड है। मतलब अगर मैं बात करूँ क्लास ए के अंदर टोटल कितने एड्रेसेस थे मैम, तो मैम टोटल टू की पावर एट नेटवर्क आप लोगों के पॉसिबल थे, यानी टू फिफ्टी सिक्स, और हर एक नेटवर्क के अंदर टू की पावर ट्वेंटी फोर होस्ट हो सकते थे। इस तरीके से डिवीजन होता था, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो कोई भी एक आईपी एड्रेस अगर लिखना जाए तो वो ऐसा लिखा जा सकता है आप लोगों का, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये एक आईपी एड्रेस है जो मैंने लिखा है, है ना। अगर आप देखो तो मैंने बोला है कि ऑक्टल होते हैं, ऑक्टल मतलब दो की पावर आठ, मैक्सिमम आप लोगों के लिए टू फिफ्टी सिक्स तक वैल्यूज जा सकती है, जीरो से दो सौ पचपन, इसीलिए मैंने दो सौ छप्पन लिख के उसको डिलीट किया। तो आप हर एक ऑक्टल के अंदर जीरो से लेकर दो सौ पचपन तक की वैल्यू लिख सकते हो, जीरो से लेकर दो सौ पचपन तक की।
ये डेसिमल फॉर्म में लिखा हुआ है और बीच में डॉट लगाया हुआ है एज अ सेपरेटर, इसलिए डॉटेड डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है ना। अगर देखा जाए तो कंप्यूटर ये नहीं देखता है, कंप्यूटर जो है वो जीरो और वन की भाषा में देखेगा इस एड्रेस को। हर एक ऑक्टल के अंदर आप लोगों के आठ बिट्स है, इसीलिए ऑक्टल बना है, है ना। हर एक ऑक्टल के अंदर इसमें भी आठ बिट्स होंगे, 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 तो eight into four thirty two total bits आप लोगों के हो जाते हैं। वहीं पर ये तो हो गया वर्जन फोर। अगर मैं यहीं पर वर्जन सिक्स की बात करूं तो वर्जन सिक्स के अंदर कुछ आप लोगों के हेक्साडेसिमल रिप्रेजेंटेशन होते हैं, और कितने बाइट मैंने आप लोगों को बताए, सोलह बताए, है ना। तो आपके पास में इस तरीके से आठ ऑक्टल्स आपको बनाने हैं, तो एक दो तीन चार, फिर एक, फिर दो, फिर तीन और चार। और ये जो है ये डॉट की जगह कॉलन होता है, ऐसा होता है, ऐसा डॉट की जगह कॉलन रिप्रेजेंटेशन होता है। ये एक ही लाइन में होते हैं, वो मैं आ नहीं रहा था बोर्ड पे इसलिए नीचे लिख दिया है, है ना। और यहाँ पर हेक्साडेसिमल हेक्साडेसिमल नंबर्स होते हैं, जैसे हेक्साडेसिमल नंबर जानते हो ना, जिसमें बेस जीरो से नौ तक तो चलते ही चलते हैं और फिर आप लोगों का A B C D E चलता है हेक्साडेसिमल रिप्रेजेंटेशन में, नंबर सिस्टम में जो हमने पढ़ा है वो, ठीक है। इस तरीके से डिवीजन आपका होता है। अगर ये क्लियर है तो फिर हम लोग हमारे नेक्स्ट एड्रेस को समझें, जो कि होता है आप लोगों का mac address, आप लोगों का मशीन एड्रेस। इसको आप लोग मशीन एड्रेस बोलते हो। इसकी फुल फॉर्म भी होती है media access control layer address होता है ये, ठीक है। इसी को हम लोग फिजिकल एड्रेस के नाम से भी जानते हैं। और ये जो होता है ये होता है आप लोगों का 48 बिट्स का। अभी जो कंप्यूटर मैंने आपको बताया डोमेन नेम के कॉरेस्पॉन्डिंग एक न्यूमेरिक फॉर्म का एड्रेस होता है जिसको आईपी एड्रेस बोलते हैं, बिल्कुल सही बात है। बट अब आप देखो हर एक मशीन जो होती है उस मशीन का एक पर्टिकुलर फिजिकल एड्रेस होता है, उस डिवाइस का एक नंबर होता है। वो नंबर जो 48 बिट्स का है उस डिवाइस का, वो उसका mac address या फिर उसका फिजिकल एड्रेस कहलाता है। ये जो 48 बिट्स होते हैं, ये जो mac address होता है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट जो क्लासिफिकेशन है वो होता है कि ये आप लोगों का जो एनआईसी कार्ड होता है ना, जो आप लोगों का नेटवर्क इंटरफेस कार्ड का जो नंबर होता है वही आप लोगों का mac address होता है। एनआईसी कार्ड एक ऐसी इंपॉर्टेंट चिप है, एक ऐसा इंपॉर्टेंट कार्ड है जो आप लोगों के मदरबोर्ड पे लगा होता है कि अगर वो कार्ड नहीं लगा होगा तो आपका सिस्टम कभी भी किसी भी इंटरनेट सेवा को नहीं ले सकता, कभी कि कोई इंटरनेट कनेक्शन आप उसके अंदर नहीं डाल सकते। तो इन बिल्ड बाय डिफॉल्ट आपका जो मदरबोर्ड होता है कंप्यूटिंग डिवाइसेस का, आपके फोन का, आपके कंप्यूटर का, लैपटॉप का, टैबलेट का, हर जगह जहां पर इंटरनेट आप यूज कर रहे हो वहां पर आप लोगों का एक एनआईसी कार्ड होता है, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। उस कार्ड का जो नंबर होता है वही आप लोगों का फिजिकल एड्रेस या डिवाइस का नंबर, डिवाइस का एड्रेस होता है, जिसको हम लोग मीडिया एक्सेस कंट्रोल एड्रेस भी बोलते हैं, mac address. ये जो mac address है ये किसका होता है, 48 बिट्स का। यूजुअली, यूजुअली क्या, आपका जो फिजिकल एड्रेस है वो हमेशा सेम ही होता है। जैसे वहां स्टैटिक और डायनामिक था ना, यहाँ नहीं है। आप घर से बाहर जाओगे तो घर से बाहर जाके आपका एनआईसी कार्ड थोड़ी चेंज कर दोगे, नहीं करोगे ना? हाँ मैम, घर से बाहर जाएंगे, कैफे में बैठे तो हमारा आईपी एड्रेस चेंज हो सकता है, बट हमारा जो फिजिकल एड्रेस है वो कभी चेंज नहीं हो सकता। हमारा जो ये फिजिकल एड्रेस है ये कभी चेंज नहीं होता है। कब चेंज होगा? जब आप उस एनआईसी कार्ड को हटा दो और एक नया कार्ड लगा दो। समझ में आया? एनआईसी नंबर या एनआईसी कार्ड अगर एक ही है तो एक ही मशीन एड्रेस होगा, अगर एक से ज्यादा है तो एक से ज्यादा होंगे। और एनआईसी कार्ड को चेंज करा तभी फिजिकल एड्रेस चेंज हो सकता है, अदरवाइज फिजिकल एड्रेस कभी भी चेंज नहीं होता, हमेशा स्टैटिक ही होता है।